नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आज हम आपके लिए कोरोना वायरस से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं जो आपकी एग्जाम के पॉइंट व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, प्रश्न बहुत बढ़िया होने वाले हैं और अच्छे लेवल के होने वाले हैं, क्योंकि ये प्रश्न हाल ही के दिनों में सुर्खियों में रहे थे तो इनको हमने कवर किया है आपकी एग्जाम के पॉइंट व्यू से। यहाँ से प्रश्न जरूर पूछ लिए जाएंगे, तो आप इन प्रश्नों को ज़रूर ज़रूर देखें। तो चलो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है। तो दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, भारत के कौन से राज्य में कोरोना की रिकवरी रेट सबसे ज़्यादा है? तो भारत का कौन से राज्य है मेरे प्यारे साथियों जिसमें कोरोना की रिकवरी रेट सबसे ज़्यादा है? तो इसका आंसर है दोस्तों राजस्थान। राजस्थान में सबसे ज़्यादा सही होने वाले की संख्या है। अगला देख लेते हैं, राजस्थान में कोरोना वायरस की रिकवरी रेट कितनी है? तो दोस्तों, राजस्थान में कोरोना वायरस की सबसे ज़्यादा रिकवरी रेट यानी सही होने की वो है, वो कितनी है दोस्तों? ये है बहत्तर पॉइंट तिरालीस प्रतिशत कोरोना वायरस की रिकवरी रेट है। अगला देख लेते हैं, भारत के कौन से राज्य में कोरोना वायरस के केस सबसे ज़्यादा हैं? तो मेरे प्यारे साथियों, ये भारत के कौन से राज्य है जिसमें कोरोना वायरस के केस सबसे ज़्यादा है? तो इसका आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के केस हैं। इसमें करीबन दोस्तों चार लाख के करीब केस हो चुके हैं और इसके बाद में तमिलनाडु, फिर दिल्ली का नाम आता है। अगला देख लेते हैं, कोरोना वायरस के मद्देनज़र केंद्र सरकार ने कौन से हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं? तो कोरोना वायरस से संबंधित यहाँ पर को, कौन से हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं केंद्र सरकार ने? तो इसका आंसर है दोस्तों एक, यानी कि zero one one two three nine seven eight zero four six यहाँ पर ये नंबर जारी किए हैं केंद्र सरकार ने हेल्पलाइन नंबर कोरोना वायरस से संबंधित। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में कोरोना वायरस की रिकवरी रेट कितनी है? तो मेरे प्यारे साथियों, कोरोना वायरस की रिकवरी रेट कितनी है भारत में? तो इसका आंसर है तिरसठ पॉइंट बारह प्रतिशत। तिरसठ पॉइंट बारह प्रतिशत भारत में कोरोना वायरस की रिकवरी रेट है। और भारत में कोरोना वायरस संबंधित दोस्तों यहाँ पर तेरह लाख के करीब केस हो चुके हैं। तेरह लाख के करीब यहाँ पर केस हो चुके हैं भारत में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोरोना वायरस के चार प्रकार कौन से हैं? तो दोस्तों यहाँ पर कोरोना वायरस से संबंधित यानी कि चार प्रकार के वायरस हैं, तो वह कौन से हैं? तो दोस्तों वै, वैसे तो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, अल्फा और बीटा, दो प्रकार के कोरोना वायरस से संबंधित यहाँ पर प्रकार होते हैं। इसके अलग अलग हैं, ये चारों हैं दोस्तों।
जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ये उपयोग सभी है इसका आंसर। पहला है N L nine E alpha corona virus, दूसरा है बाईस nine E alpha corona virus, तीसरा है O C four three beta corona virus, चौथा है H K zero one beta corona virus. ये चारों कोरोना वायरस यहाँ पर कोरोना वायरस के प्रकार हैं। अगला देख लेते हैं, डब्ल्यू एच ओ ने इस बीमारी को एक आधिकारिक नाम दिया है। तो इस आधिकारिक नाम का क्या नाम है दोस्तों, इस बीमारी का नाम? तो दोस्तों इसका आंसर है कोविड नाइन्टीन। यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने इसका नाम कोविड नाइन्टीन नाम दिया है, जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर याद कर लें। अगला है, डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को क्या नाम दिया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर क्या नाम दिया है दोस्तों कोरोना वायरस का? तो दोस्तों इसका आंसर है 2019 N C O। N C O दोस्तों यहाँ पर इसका नाम दिया है कोरोना वायरस का, जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखने पर इस वायरस की संरचना किसके समान दिखाई देती है? तो मेरे प्यारे साथियों किसके समान दिखाई देती है, जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। यहाँ पर रेलवे में पूछ लिया जाएगा, एनटीपीसी में भी पूछ लिया जाएगा जो आने वाली एग्जाम है, और किसी ने राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी ज़रूर ज़रूर पूछ लिया जाएगा। तो इसका आंसर है दोस्तों मुकुट, यानी कि क्राउन की जैसे दिखाई देता है, जो कि सूक्ष्मदर्शी यानी कि सूक्ष्मदर्शी में देखने पर इस संरचना की मुकुट की तरह दिखता है। अगला देख लेते हैं, कोरोना वायरस के केस किस देश में सबसे ज़्यादा हैं? तो मेरे प्यारे साथियों कौन सा देश है जिसमें कोरोना वायरस के केस सबसे ज़्यादा है? तो इसका आंसर है दोस्तों अमेरिका। अमेरिका में करीबन बत्तीस लाख के करीब केस हो चुके हैं यहाँ पर अमेरिका में, जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका में कितने कोरोना वायरस के केस हो चुके हैं। अगला देख लेते हैं, किस संगठन के द्वारा कोरोना वायरस को ग्लोबल इमरजेंसी घोषित की है? तो कौन सा दोस्तों मेरे प्यारे साथियों कौन सा यहाँ पर संगठन है जिसने यहाँ पर इसका ग्लोबल इमरजेंसी घोषित किया है? तो दोस्तों इसका आंसर है डब्ल्यू एच ओ, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व का सबसे बड़ा यहाँ पर स्वास्थ्य क्षेत्र में संगठन है वो डब्ल्यू एच ओ है। तो इसका इसने यहाँ पर महामारी घोषित की है ग्लोबल। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को निम्न में से कब अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया था? तो कब किया था मेरे प्यारे साथियों आपातकाल घोषित?
तो दोस्तों इसका आंसर क्या है, जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि कोरोना वायरस को अंतर्राष्ट्रीय आपातकालीन घोषित कब किया था? ये किया था दोस्तों 30 जनवरी 2020 को, जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि आपातकाल कब घोषित किया था। अगला देख लेते हैं, कोरोना वायरस से लड़ने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने कितनी राशि की घोषणा की है, यानी किस कितनी राशि घोषणा की है देने के लिए। तो दोस्तों इसका आंसर है छः सौ पिचहत्तर मिलियन यूएस डॉलर, छः सौ पिचहत्तर मिलियन यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर इसकी लड़ाई के लिए यहाँ पर घोषणा की है राशि की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोरोना वायरस के प्रकोप से भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत में कौन सा स्थान है कि कौन सबसे ज़्यादा कौन से देश में, उसके बाद में कौन से, तो भारत कौन से नंबर पे आता है? तो दोस्तों ये आता है तीसरे नंबर पर। तो दोस्तों यहाँ पर तीन है, तो तीसरे नंबर पे यहाँ पर कोरोना वायरस के केस सबसे ज़्यादा हैं भारत में। पहले नंबर पर अमेरिका, दूसरे नंबर पर ब्राज़ील, तीसरे नंबर पर भारत। ब्राज़ील में करीबन बीस लाख हैं, भारत में करीबन तेरह लाख कोरोना वायरस हैं। अगला देख लेते हैं, नोवल कोरोना वायरस के पहले मामले की पहचान निम्न में से कहाँ पर की गई थी? तो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कहाँ पे की गई थी सबसे पहले नोवल कोरोना वायरस की पहचान, तो ये है वुहान सिटी में। वुहान सिटी में जो चाइना की सिटी है वहाँ पर ये सबसे पहले कोरोना वायरस के लक्षण पाए गए थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोरोना वायरस से बचने के लिए कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए? तो कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए मेरे प्यारे साथियों? इसका आंसर है दोस्तों उपयोग सभी, यानी कि सभी यहाँ पर सावधानी बरतनी चाहिए, ये काम करने चाहिए आपको। छींक आने पर अपने नाक और मुंह का ढककर रहना और सैनिटाइजर का उपयोग करना, अपने हाथों को बार बार धोएं, ये पूरे यहाँ पर इनको करना चाहिए, तभी हमारे कोरोना वायरस से कुछ बचाव हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति में से कम से कम कितने दिन के बाद लक्षण दिखाई देते हैं? तो कितने दिन तक दिन बाद लक्षण दिखाई देते हैं मेरे प्यारे साथियों? तो इसका आंसर है चौदह दिन। चौदह दिन तक यहाँ पर क्वारंटीन किया जाता है, उसके बाद में यहाँ पर इससे किसी भी व्यक्ति में लक्षण दिखाई देने लगते हैं। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस का नाम किस भाषा से उत्पन्न हुआ है? तो दोस्तों किस भाषा से उत्पन्न हुआ कोरोना वायरस का नाम, जो आपके एग्जाम के पॉइंट से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पूछ लिया जाएगा। तो इसका आंसर है दोस्तों लैटिन भाषा में। कोरोना वायरस का नाम लैटिन भाषा में, लैटिन भाषा ने भाषा से उत्पन्न हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोरोना वायरस का नाम निम्न में से कहाँ से पड़ा? तो दोस्तों कहाँ से पड़ा था कोरोना वायरस का नाम? तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा?
तो यहाँ पर पढ़ा था दोस्तों इसका नाम क्राउन लाइन प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट जैसे अनुभवों के कारण। यहाँ पर इसका आंसर यह है क्राउन लाइक प्रोजेक्ट के कारण। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोरोना वायरस निम्न में से किस बीमारी से संबंधित है? तो दोस्तों कौन सी बीमारी है जिससे संबंधित है कोरोना वायरस? इसका आंसर है ए बी दोनों, यानी सार्स और मर्स दोनों प्रकार के कोरोना वायरस से संबंधित है ये हाल ही के नोवल कोरोना वायरस। तो दोस्तों ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन कोरोना वायरस से संबंधित। आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दे। दोस्तों यहाँ पर हम और भी क्वेश्चन लाते रहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।